लंदन 27 परवरी 2019 को वायू सेना स्टेशन श्रीनगर में ओपरेशनल रेडिनेस प्लैटफॉर्म पर तैनात थे सुबह 9 बच कर 55 मिनिट पर उननत हथियारों से लेस पाकिस्तानी वायू सेना के लड़ाकू वायू यानू को जिनमें चौथी पीड़ी के उननत F-16 तथा JF-17 शामिल थे नियंतर रेखा की ओर बढ़ते हुए देखा गया लगबग 10 बजे आपको तुरंत शत्रु के वायू यानों को रोकने के लिए संदेश दिया गया आप व्यत्तिगत सुरक्षा की परवाह न करते हुए पूरी निर्भीकता के साथ आगे बढ़े असाधारन हवाई सूजबूच और शत्रुगी रणनीती की जानकारी होने का प्रदर्शन करते हुए आपने अपने वायू यान वाहे एर इंडिसेप्ट रैडार से निम्न उचाई के वायू क्षेतर का निरिक्षन किया और पाया कि दुश्मन का वायूयान भारती लड़ाकू इंडिसेप्टर वायूयान पर घात लगाकर हमला करने के लिए निम्न उचाई पर उडान भर रहा है आपने खदरे के प्रदी अन्य पायलटों को सचेत किया भारती सेना के ठिकाने पर अस्तर गिरा रहे पाकिस्तानी वायू सेना के खिलाफ जवाबी रणनीती बनाई इससे शत्रू के वायूयान पूरी तरह से तितर बितर हो गए और वापस मुड़ गए आपने शत्रू के लड़ाको बंवर्शक वायूयानों का पीछा किया और मिसाइल से एक F-16 वायूयान को मार गिराया तथा भी इस धन घोर युद्ध में शत्रू की एक BVR मिसाइल आपके वायूयान से टकरा गई और आपको शत्रू की सीमा में उतरने के लिए बाद दे होना पड़ा एक युद्ध बंदी के रूप में कैब होने के बावजूद आप पूरे सैयम, बहादुरी और गरिमा पूर्ण तरीके से शत्रों से पेश आए जब तक आपको एक मार्च 2019 को वापस सौपा गया तब तक आपने असाधारन दृड़ता बनाई रखी इस कारे से सभी सशत्र बनों का और खास तोर पर भारतिय वायू सेना का मनोबल बढ़ा इस प्रकार विंग कमांडर वर्तमान अभीनंदन ने अपनी व्यत्तिकत सुरक्षा के परवाह न करते हुए अपने करतव्डे के प्रती असाधारन समर्पन तथा शत्रू के सामने अदम में साहस और शौरे का प्रदर्शन किया ग्रूप कैप्टेन वर्तमान अभीनंदन